Hello everyone, welcome back to my channel. तो आज के इस वीडियो में हम क्लास सिक्स के साइंस के चैप्टर टू के क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। इस चैप्टर का नाम है भोजन में क्या क्या आता है। तो सबसे पहले दिया गया है ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का कौन नंबर में है आलू में उपस्थित होता है। ऑप्शन में दिया गया है मंड, प्रोटीन, वसा, खनिज लवण। तो आलू में जो है वो मंड उपस्थित होता है। नेक्स्ट है घेंघा रोग किसकी कमी से होता है। ऑप्शन में है vitamin C, calcium, iodine, phosphorus. तो घेंघा रोग जो है वो आयोडीन की कमी से होता है। गौ नंबर में रुक्षांश के मुख्य स्रोत है। ऑप्शन में दिया गया है चावल, बेसन, जल, ताजे फल और सब्जियां। रुक्षांश जो होता है वो फल और सब्जियां में जो रेशा होता है उसे ही हम रुक्षांश कहते हैं। तो उनका जो स्रोत है, मुख्य स्रोत वो है ताजे फल और सब्जियां। नेक्स्ट है भोजन में मंड परीक्षण के दौरान टिंचर आयोडीन के हल्के घोल की कुछ बूंदें मिलाने पर खाद्य पदार्थ का रंग बदल जाता है। ऑप्शन में है नीला, काला, नीला या काला या इनमें से कोई नहीं। तो इसका हो जाएगा नीला या काला। नेक्स्ट है ऊर्जा देने वाले पोषक तत्व कहलाते हैं। ऑप्शन में वसा, कार्बोहाइड्रेट, वसा एवं कार्बोहाइड्रेट या इनमें से कोई नहीं। तो ऊर्जा देने वाले पोषक तत्व जो है वो कहलाते हैं वसा एवं कार्बोहाइड्रेट। टू नंबर में है मिलान कीजिए। तो इस साइड दिया हुआ आपको इस साइड मिलान करना है। तो सबसे पहले है विटामिन ए। तो विटामिन ए की कमी से जो होता है वो होता है दृष्टिहीनता, तो इसका ये वाला होगा। और नेक्स्ट है विटामिन बी। विटामिन बी की कमी से होता है बेरी बेरी, घ होगा। और विटामिन सी, विटामिन सी की कमी से होता है स्कर्वी। नेक्स्ट है विटामिन डी। विटामिन डी की कमी से होता है रिकेटस। आयोडीन है, आयोडीन की कमी से होता है घेंघा रोग। थ्री नंबर में है इनमें सही कथन को सही अंकित कीजिए। क में है केवल चावल खाने से हम अपने शरीर के पोषण की आवश्यकताओं को पूरा कर सकते हैं। ये जो है ये गलत है। ख में है संतुलित आहार खाकर अभावजन्य रोगों की रोकथाम की जा सकती है, ये सही होगा। संतुलित आहार जो खा के अभावजन्य रोगों की रोकथाम की जा सकती है। अभावजन्य रोग जो होता है वो प्रोटीन या कार्बोहाइड्रेट की कमी से जो हमारे शरीर में रोग होता है उसे ही कहते हैं अभावजन्य। तो अगर हम संतुलित आहार खाएंगे तो वो रोग से हमें रोकथाम कर सकते हैं, तो ये बिल्कुल सही है।
गौ नंबर में है शरीर के लिए संतुलित आहार में नाना प्रकार के खाद्य पदार्थ होना होने चाहिए, तो ये भी सही है। शरीर के संतुलित आहार में नाना प्रकार मीन्स होता है अलग अलग प्रकार के, तो ये वाला बिल्कुल सही है। घ में है शरीर को सभी पोषक तत्व उपलब्ध कराने के लिए केवल मांस पर्याप्त है, ये गलत है क्योंकि केवल मांस पर्याप्त नहीं है, फल और सब्जियां भी जरूरी है। फोर नंबर में है दो ऐसे खाद्य पदार्थों के नाम लिखिए जिनमें निम्नलिखित पोषक तत्व प्रचुर मात्रा में उपलब्ध होते हैं। तो इसमें दिया गया वसा, मंड, आहारी रेशे, प्रोटीन। तो वसा का स्रोत हो जाएगा अंडा, दूध। मंड में हो जाएगा चावल, आलू में जो है वो मंड पाया जाता है। आहारी रेशे में हो जाएगा फल, सब्जियां आदि में आहारी रेशे पाए जाते हैं। प्रोटीन का स्रोत हो गया दूध, मछली। इसमें आप अंडा भी चाहे तो लिख सकते हैं क्योंकि इसमें दो ही बोल रहा था लिखने, इसलिए हमने दो ही लिखा है। फाइव नंबर में है निम्नलिखित के नाम लिखिए। क में है पोषक तत्व जो मुख्य रूप से हमारे शरीर को ऊर्जा देते हैं, इसका आंसर हो जाएगा कार्बोहाइड्रेट और वसा। यहाँ पे आप और लगा सकते हैं कार्बोहाइड्रेट और वसा। ख में पोषक तत्व जो हमारे शरीर की वृद्धि और सुरक्षा के लिए आवश्यक है, इसका आंसर हो जाएगा प्रोटीन। ग में वह विटामिन जो हमारी अच्छी दृष्टि के लिए आवश्यक है, तो इसका हो जाएगा विटामिन ए। विटामिन ए अगर हम लेंगे अच्छी मात्रा में तो हमारी दृष्टि अच्छी रहेगी, यानी हमें अच्छे तरीके से नज़र आएगी और कोई भी चीज़ साफ साफ नज़र आएगी। घ में है वह खनिज जो अस्थियों के लिए आवश्यक है, इसका आंसर हो जाएगा कैल्शियम। क्वेश्चन नंबर सिक्स है हमारे भोजन के मुख्य पोषक तत्वों के नाम लिखिए। इसका आंसर हो जाएगा हमारे भोजन के मुख्य पोषक तत्व कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, वसा, विटामिन एवं खनिज लवण हैं। इसके अलावा भी हमारे शरीर को भोजन में आहारी रेशे तथा पानी की ज़रूरत होती है, क्योंकि पानी हमारे शरीर के लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। पानी के बिना जो है हम जीवित नहीं रह सकते हैं और आहारी रेशे यानी फल और सब्जियां भी हमारे लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। क्वेश्चन नंबर सेवन है कुपोषण से आप क्या समझते हैं, इससे कैसे बचा जा सकता है? इसका आंसर हो जाएगा जब शरीर को आवश्यक मात्रा में पोषक तत्व पदार्थ नहीं मिलते तब इस स्थिति को कुपोषण कहते हैं। इस रोग में बच्चे की वृद्धि रुक जाती है, पेट फूला हुआ दिखता है और छाती में पसली की हड्डियां भी दिखाई देने लगती है। इससे बचने के लिए बच्चों को प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट आदि अन्य पोषक तत्व सही मात्रा में देना चाहिए। कुपोषण जिस बच्चे को हो जाता है तो उसकी वृद्धि जो है विकास वो रुक जाता है और पेट फूला हुआ दिखता है, जो आपको बुक में फिगर में दिखाया गया है। तो कुपोषण से बचने के लिए अन्य विटामिन, प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट बच्चे को सही मात्रा में देना चाहिए।
तो आज हमारा क्लास सिक्स के साइंस का अध्याय दो कंप्लीट हो गया है। नेक्स्ट वीडियो में है चैप्टर थ्री के क्वेश्चन को कंप्लीट करेंगे। तो अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया है तो हमारे वीडियो को लाइक कर दे एंड चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर दे। वीडियो देखने के लिए thank you so much.